नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS की इस नई वीडियो में। राजद्रोह कानून को लेकर भारत में समय समय पर विवाद होते रहे हैं। कुछ जानकार इस कानून को देश की सुरक्षा के लिए ज़रूरी बताते हैं, जबकि कुछ आलोचक इस कानून के दुरुपयोग को लेकर इसे रद्द करने की मांग करते रहे हैं। तमाम आलोचनाओं के बावजूद सरकार हमेशा से इस कानून का समर्थन करती रही है। सरकार का तर्क रहा है कि ये कानून देश की अखंडता और सुरक्षा के लिए ज़रूरी है, लेकिन बीते कुछ समय से सरकार के इस रुख में कुछ परिवर्तन आया है। सरकार इस कानून की समीक्षा को लेकर तैयार हो गई है, राज़ी हो गई है। सरकार के इस बदले रुख को देखते हुए हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने इस कानून से संबंधित कोई भी नया मामला दर्ज करने पर रोक लगा दी है। आज इस वीडियो में हम इसी विवाद को समझने की कोशिश करेंगे, जानेंगे कि आखिर राजद्रोह कानून क्या है और ये किस तरह से किसी व्यक्ति की नागरिक स्वतंत्रताओं को और नागरिक स्वतंत्रताओं का उल्लंघन करता है और किस तरह से किसी देश की जो लोकतंत्र होता है उसे प्रभावित करता है। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं, यानी इस वीडियो में हम किन बिंदुओं, किन डायमेंशंस पर बात करने वाले हैं उसे एक बार जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम खबर यानी न्यूज़ की बात करेंगे। इसके बाद जानेंगे कि ये जो राजद्रोह का कानून है उसका इतिहास क्या है। इतिहास के बाद आईपीसी की धारा 124 ए पर बात करेंगे, क्योंकि धारा 124 ही ए ही भारत में राजद्रोह से संबंधित है। इसके अलावा राजद्रोह के कानून से संबंधित पक्ष और विपक्ष को जानेंगे, यानी जो लोग इस कानून का समर्थन करते हैं वो क्या तर्क देते हैं और जो लोग इसका विरोध करते हैं वो क्या तर्क देते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। इसके बाद सर्वोच्च न्यायालय का क्या मत रहा है इस पूरे विवाद को लेकर, इसको भी जानेंगे। अंत में आगे की राह से संबंधित कुछ बिंदुओं की बात करेंगे और एक प्रश्न की भी चर्चा करेंगे जिसे आप मेंस के स्तर पर सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हैं। ये जो पूरा विषय है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो से संबंधित है। आप इसे शासन व्यवस्था, भारतीय संविधान, निर्णय और मामले और मौलिक अधिकार जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले हमारी खबर को देख लेते हैं। हमारी खबर इंडियन एक्सप्रेस से है, इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड सेक्शन से है। खबर है what is the sedition law and why Supreme Court's fresh directive is important, यानी राजद्रोह का कानून क्या है और सर्वोच्च न्यायालय ने इस संबंध में जो हालिया निर्देश जारी किए हैं उन निर्देशों के क्या महत्व हैं, वो किस लिहाज से महत्वपूर्ण हो जाते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले इस कानून के इतिहास पर नज़र डाल लेते हैं, यानी इस कानून को किस तरह से बनाया गया था और क्यों बनाया गया था। इस कानून का इतिहास सत्रहवीं शताब्दी से शुरू होता है। सत्रहवीं शताब्दी के जो नीति निर्माता थे वो मानते थे कि सरकार का मत सर्वोपरि होता है और कोई भी विरोधी मत सरकार और राजसत्ता के लिए जो मोनार्की होती है उसके लिए खतरा उत्पन्न कर सकता है। ऐसे में उन्हें एक ऐसे कानून की ज़रूरत थी जो इन विरोधी मतों को दबा सके और सरकार के खिलाफ जो आवाज़ें उठ रही थी उन्हें कुचलने में मदद कर सके। इस पृष्ठभूमि में सत्रहवीं शताब्दी में इंग्लैंड में देशद्रोह का कानून लाया गया। भारत के लिहाज से बात करें तो इस कानून का इतिहास 1834 में शुरू हुआ, जब थॉमस मैकेले के नेतृत्व में पहले विधि आयोग का गठन किया गया।
थॉमस मैकॉले एक ब्रिटिश इतिहासकार और एक राजनीतिज्ञ थे। इन्होंने भारत की तमाम नीतियों को आकार देने में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी। इनके नेतृत्व में पहले विधि आयोग का गठन किया गया और इसी विधि आयोग की रिपोर्ट के आधार पर 1860 में भारतीय दंड संहिता लागू की गई। हालांकि उस समय 1860 में भारतीय दंड संहिता में देशद्रोह के कानून को शामिल नहीं किया गया था। इसके बाद वहाबी आंदोलन शुरू हुआ और स्वतंत्रता आंदोलन भी जोर पकड़ने लगा। इस परिदृश्य में स्वतंत्रता आंदोलन को रोकने और वहाबी आंदोलन को दबाने के लिए 1870 में सरकार द्वारा आईपीसी में संशोधन किया गया और इसमें धारा 124 ए को शामिल किया गया, जो कि राजद्रोह से संबंधित थी। ऐसे में इस तरह से इस पूरी पृष्ठभूमि में भारत में राजद्रोह का कानून आया। ये कानून मुख्य तौर पर भारत में जो स्वतंत्रता की मांग की जा रही थी उसको दमन करने के लिए, उसे दबाने के लिए लाया गया था। इस कानून का हमें पहला ज्ञात मामला अठारह सौ इक्यानवे में देखने को मिलता है, जब बंगाल के एक समाचार संपादक के विरुद्ध देशद्रोह का मामला दर्ज किया गया था। इसके अलावा स्वतंत्रता संग्राम के दौरान बाल गंगाधर तिलक, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, मौलाना आज़ाद और वीर सावरकर जैसे स्वतंत्रता सेनानियों के खिलाफ इस कानून के तहत मुकदमे चलाए गए। महात्मा गांधी को 1922 में इस कानून के तहत छः साल की सज़ा दी गई थी। हालांकि दो साल की सज़ा के बाद ही उन्हें छोड़ दिया गया। इसके अलावा बाल गंगाधर तिलक को इस कानून का लगभग तीन बार सामना करना पड़ा और इसके तहत दो बार उन्हें सज़ा भी हुई। तो इस तरह से हम समग्र तौर पर कह सकते हैं कि इस कानून को मुख्य तौर पर भारतीय जो स्वतंत्रता संग्राम था उसे दबाने और उसमें जो आवाज़ें उठ रही थी उन्हें कुचलने के लिए लाया गया था। लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हो गया और 1950 में हमें अपना एक नया संविधान मिल गया। 1950 में जो संविधान लागू हुआ था उसमें राजद्रोह के कानून से संबंधित कोई भी प्रावधान नहीं था, लेकिन आईपीसी की धारा 124 ए जस की तस बनी रही और वो अभी भी हमारे सामने मौजूद है राजद्रोह के रूप में। तो अब बात करते हैं कि आईपीसी की धारा 124 ए क्या है। आखिर इस आईपीसी की धारा 124 में ऐसे क्या प्रावधान है जिसके जिसको लेकर लोगों को आपत्ति है, जिसको लेकर लोग इसकी आलोचना कर रहे हैं। तो आईपीसी की धारा 124 ए के तहत राजद्रोह को एक अपराध बना दिया गया है, इसे एक क्राइम बना दिया गया है। आईपीसी की धारा 124 ए के अनुसार कोई भी व्यक्ति कानूनी तौर पर स्थापित सरकार के प्रति मौखिक, लिखित या संकेतों के माध्यम से यदि घृणा फैलाने या सरकार के प्रति असंतोष पैदा करने का कार्य करता है तो इसे राजद्रोह माना जाएगा। इसके अलावा घृणा या असंतोष पैदा किए बिना सरकार की आलोचना की जा सकती है, लेकिन अगर उस आलोचना से घृणा पैदा होती है या असंतोष पैदा होता है या फिर जो सामाजिक व्यवस्था है वो बिगड़ती है तो इसे राजद्रोह माना जाएगा। इस प्रावधान की और ज़्यादा बात करें तो इसके तहत जो राजद्रोह है वो संज्ञेय अपराध है और गैर ज़मानती अपराध है। संज्ञेय अपराध का मतलब है कि अगर किसी व्यक्ति पर ये आरोप लगाए जाते हैं तो पुलिस उसे बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकती है और साथ ही उसे ज़मानत भी नहीं मिलेगी। इसके अलावा इसके, इस कानून के तहत किसी व्यक्ति को तीन वर्ष या उम्र कैद तक की सज़ा हो सकती है। साथ ही वो व्यक्ति सरकारी नौकरी भी प्राप्त नहीं कर पाएगा। आगे आने वाले समय में अगर किसी व्यक्ति पर राजद्रोह का कानून लगता है तो उसे सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी, साथ ही उसे बिना पासपोर्ट के भी रहना पड़ेगा, यानी वो देश से बाहर भी नहीं जा सकता है। इसके अलावा उसे समय समय पर कोर्ट के समक्ष आकर अपनी उपस्थिति भी दर्ज करानी होगी, जिससे ये स्पष्ट किया जा सके कि वो व्यक्ति देश से बाहर नहीं गया है। तो ये तो हुए इस पूरी धारा के क्या प्रावधान हैं। तो अब अब बात करते हैं कि जो तमाम समर्थक हैं इस धारा के, जो लोग कहते हैं कि ये धारा सही है, वो क्या तर्क देते हैं। तो उनका सबसे पहला तर्क ये है कि ये धारा राष्ट्र विरोधी, अलगाववादी और आतंकवादी तथ्यों को रोकने में सहायता करती है। हम जानते हैं कि भारत में समय समय पर अलगाववादी जो आंदोलन है वो उठते रहते हैं। इसके अलावा भारत का एक विशेष हिस्सा उग्रवादी आंदोलनों से भी प्रभावित है। ऐसे में उन लोगों का तर्क है कि ये कानून इन तत्वों से निपटने के लिए सरकार की मदद करती है। इसके अलावा कई समर्थक ये भी तर्क देते हैं कि ये कानून संविधान द्वारा स्थापित सरकार की सुरक्षा के लिए भी ज़रूरी है और जब संविधान द्वारा स्थापित सरकार रहेगी तभी राज्य और देश में स्थिरता रहेगी। इसके अलावा कुछ लोग ये भी तर्क देते हैं कि अगर कोर्ट की अवमानना के लिए सज़ा का प्रावधान किया जा सकता है तो सरकार की अवमानना के लिए सज़ा का प्रावधान क्यों नहीं किया जा सकता। इस तर्क को काउंटर करने के लिए अक्सर ये कहा जाता है कि क्योंकि कोर्ट में जो प्रतिनिधि होते हैं, जो न्यायाधीश होते हैं, वो सर, वो आम लोगों द्वारा चुने नहीं होते हैं, जबकि सरकार में जो प्रतिनिधि होते हैं वो आम लोगों द्वारा चुने होते हैं और आम लोगों के प्रति उनकी एक उत्तरदायित्व होता है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। ऐसे में आम लोग उनकी आलोचना कर सकते हैं। इस तरह से कई लोग इस तर्क को खारिज कर देते हैं। अब उन तर्कों की बात करते हैं जो इस कानून की आलोचना में दिए जाते हैं, यानी इस कानून के आलोचक क्या कहते हैं। इस कानून के आलोचक कहते हैं कि एक औपनिवेशिक कानून है, यानी इसे ब्रिटिश काल में बनाया गया था और हम अभी तक इसकी औपनिवेशिक विरासत को, औपनिवेशिक लेगेसी को लेकर चल रहे हैं। इसके अलावा ये कानून लोकतंत्र के अनुरूप भी नहीं है। असहमति और सरकार की आलोचना लोकतंत्र के प्रमुख तत्व होते हैं, लेकिन ये कानून इन्हीं तत्वों को दबाने की कोशिश करता है। ऐसे में ये कानून लोकतंत्र के खिलाफ है। इसके अलावा कई लोग ये भी तर्क देते हैं कि इस कानून को ब्रिटेन द्वारा लागू किया गया था, लेकिन ब्रिटेन ने खुद ही 2009 में इस कानून को समाप्त कर दिया था। ऐसे में कई लोग ये कहते हैं कि भारत के पास इस कानून को बनाए रखने का कोई भी उचित तर्क नहीं है। इसके अलावा इस कानून के तहत घृणा और असंतोष जैसे जो शब्दों का प्रयोग किया गया है, वो शब्द भी काफ़ी अस्पष्ट हैं। ऐसे में इन शब्दों की दुरुपयोग, इस कानून के दुरुपयोग की संभावना बढ़ जाती है। इसके अलावा अक्सर सरकारों पर यह आरोप रखते रहे हैं कि वे राजनीतिक विरोधियों को दबाने के लिए इस कानून का उपयोग करती हैं। इसे समझने के लिए हम एनसीआरबी के एक आंकड़े को देख सकते हैं। यह आंकड़ा 2019 का है। यह आंकड़ा बताता है कि 2019 में इस कानून के तहत सबसे ज़्यादा मामले दर्ज किए गए थे। उस उस वर्ष 2019 में इस कानून के तहत तिरानवे मामले दर्ज किए गए, लेकिन इन मामलों में से केवल 30 ही मामलों में ट्रायल किया गया और केवल एक मामले में सज़ा दी गई। इस तरह से हम देख सकते हैं, निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि ये कानून पूरी तरह से दुरुपयोग किया जा रहा है, क्योंकि तिरानवे मामलों में से केवल एक मामले में ही सज़ा दी गई।
अब बात करते हैं कि इस पूरे मामले को लेकर सर्वोच्च न्यायालय का क्या मत है। तो इस मामले को लेकर सर्वोच्च न्यायालय ने साल उन्नीस सौ बासठ में एक विवाद में अपना मत प्रस्तुत किया था। वह विवाद था केदारनाथ सिंह बनाम बिहार राज्य का विवाद। इस इस पूरे विवाद में पांच न्यायाधीशों की एक बेंच बैठी थी जिसने कानून की संवैधानिकता को बनाए रखने पर अपना निर्णय दिया था। इस विवाद में सर्वोच्च न्यायालय ने इस कानून की संवैधानिकता को बनाए रखा था। हालांकि कानून के दुरुपयोग को सीमित करने के लिए कुछ प्रयास भी किए थे और कुछ दिशा निर्देश भी दिए थे। इसमें बताया गया था कि हिंसा के माध्यम से सरकार गिराने का कोई भी प्रयास या सार्वजनिक अव्यवस्था पैदा करने का प्रयास राजद्रोह के दायरे में आएगा। इसका इस विवाद के माध्यम से, इस निर्णय के माध्यम से सर्वोच्च न्यायालय ने उन कृत्यों के बीच डिफरेंस करने की कोशिश की थी, अंतर करने की कोशिश की थी जो राजद्रोह के दायरे में आते हैं और जो राजद्रोह के दायरे में नहीं आते हैं। इसके अलावा उन्नीस सौ पचानवे के एक वाद में भी हमें इस कानून से संबंधित कुछ एक सर्वोच्च न्यायालय का मत देखने को मिलता है। ये विवाद था बलवंत सिंह बनाम पंजाब राज्य का विवाद। इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया था कि सरकार के खिलाफ या किसी अन्य तरह का कोई भी नारा लगाना राजद्रोह के दायरे में नहीं आता है। तो इस तरह से हमने देखा कि इस पूरे विवाद पर सर्वोच्च न्यायालय क्या सोचता है। अब हम आगे की राह के तौर पर, निष्कर्ष के तौर पर क्या कह सकते हैं? हम कह सकते हैं कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और किसी भी लोकतंत्र के लिए फ्री स्पीच और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता सबसे अनिवार्य घटक होते हैं। ऐसे में ये ज़रूरी है कि ये सुनिश्चित किया जाए कि सरकार इस कानून के माध्यम से फ्री स्पीच या अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को ना दबाए और इसके अलावा एक सौ धारा एक सौ चौबीस ए का उपयोग असहमति को दबाने के लिए ना किया जाए, तभी सही मायनों में भारत के लोकतंत्र को बचाया जा सकेगा। साथ ही सर्वोच्च न्यायपालिका अपनी पर्यवेक्षी शक्तियों का उपयोग इस कानून का सही उपयोग सुनिश्चित करने में कर सकते हैं। वो निर्धारित कर सकते हैं कि इस कानून का उपयोग कब किया जाएगा और कब नहीं किया जाएगा। इसके अलावा राजद्रोह के कानून के दायरे को सीमित किया जाना चाहिए। ये उन अपराधों तक सीमित किया जाना चाहिए जो भारत की अखंडता के लिए खतरा उत्पन्न करते हैं, जो भारत की सुरक्षा के लिए खतरा उत्पन्न करते हैं। इसके अलावा घृणा और असंतोष जैसे शब्दों को और अधिक स्पष्ट किया जा सकता है ताकि इस कानून के दुरुपयोग को रोका जा सके। इस तरह हम समग्र तौर पर कह सकते हैं कि न्यायपालिका और सरकार को एक ऐसी व्यवस्था का निर्माण करने की कोशिश करनी चाहिए जो देश की सुरक्षा और नागरिकों की स्वतंत्रता के बीच संतुलन बना सके। चलिए अब अंत में एक प्रश्न पर बात कर लेते हैं। प्रश्न मेंस का है और आप इसे ढाई सौ शब्दों में लिखने की कोशिश कर सकते हैं। प्रश्न है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता लोकतंत्र का एक अनिवार्य घटक है और आईपीसी की धारा 124 जो कि राजद्रोह से संबंधित है, इस स्वतंत्रता का दमन करती है। आपको इस कथन का समालोचनात्मक मूल्यांकन करना है। यानी इस पूरे प्रश्न में सबसे पहले आपको बताना है कि किस तरह से अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता लोकतंत्र का एक अनिवार्य घटक है, किस तरह से लोगों को बोलने की स्वतंत्रता होनी चाहिए, अपने आप को अभिव्यक्त करने की स्वतंत्रता होनी चाहिए, और साथ ही ये जो धारा है आईपीसी की 124 ए, ये किस तरह से स्वतंत्रता का दमन करती है और अंततः किस तरह से भारत के लोकतंत्र को प्रभावित करती है। मुझे आशा है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से इस विषय से संबंधित तमाम पहलुओं को समझने में मदद मिलेगी और अगर आपके प्रश्न पत्र में इससे संबंधित कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। धन्यवाद।